बिडेन के मैंचिस्टर अरिना में आतंकवादी हमला हुआ जिसमें 22 लोग की मौत हो गई और 50 से ज़्यादा लोग खायल हो गई बिडेन में इसके पहले भी आतंकवादी हमले हुए हैं अक्टूबर नॉमबर 1974 में बिडिस पॉप्स में हुए दमाकों में 28 लोग मारे गए थे और 200 से ज़्यादा लोग खायल हुए इन हमलों को आईरिस रिपाबलिकन आर्मी ने अन्जाम दिया था फरबरी 1991 में आईरिस रिपाबलिकन आर्मी दुआरे किये गए हमले की स्कोसिस में ततकालिंग प्रधानमंती जौन मेजर और परमुक कैबिनेट मंत्री बालबाल बचे इसमें डाउनिंग अस्ट्रीट पर मोटर से हमला किया गया था 7 जुलाई 2005 को लंदन में बिस्पोर्ट हुआ जिसमें 52 लोग मारे गए और 770 से जादा लोग घायल हुए 21 जुलाई 2005 को चार जिहादी हमलावाद ने लंदन ट्रांसपोर्ट सिस्टम को निसाना बनाया और मैट्रो के अंदर बम धमागे करने की कोशिस की लेकिन वे नाकाम रहे जुन 2007 को लंदन के केंदरी हिस्से में पुलिस ने दो कार बम बरामत किये इनमें पेट्रॉल, गैस, सिलिंडर, शर्रे लगे थे बमोर्ट ने नफटने के कारण यह साजित असफल साविक हुई थी माई 2008 को एक हमलावर ने एक कैफे कोई सौचाले में बम धमागे करने की कोशिस की और खुद को घायल कर लिया इस हमले में जानमाल का कोई नुपसान नहीं हुआ था मार्च 2009 को I.R.A. ने यानि रियल आईरिस रिपबलिकन आर्मी ने दो सेनिगों को गोली मारती इसके दो दिन बाद ही उतरी आईरिलेंड में एक रिपब्लिकन बंदुखधारियों ने एक पोलिस सर्विस आफ नौर्दन आईरिलेंड अधिकारियों को गोली मार कर हत्या करती मई 2013 को तक्समी दंदन में दो आतंक वादियों ने बिटिस रेजिमन्ट के एक अधिकारी लीग रिगमी को दीन दहाडे हत्या करती डिसंबर 2015 को लिंटन स्टोन टुब अस्टेशन पर एक हमलावर ने तीन लोगों को चाहु मार दिया 22 मार्च 2017 को बेश्क मिश्कर पर हुए इस हमले में एक पुलिस अधिकारी समेट 5 लोग मारे गए और 20 लोग घायल हो गए ब्यूरो रिपोर्ट